नमस्ते मेरा नाम राकेश है और मैं जुमनी के फ्रैंकफर्ट इस शहर में हूँ आज छे दिन के बाद बाहर निकला हूँ और मेरे जैसे कई सारे लोग है जो आज काफी दिनों के बाद बाहर निकले हैं इसका मतलब यह नहीं है कि यह लोग डर पोक है लेकिन जब तक अपन नहीं सकता यह अपर मैं बहुत यग हूं अभ्या टेंपरेचर बहुत जादा है तो यह सेम गलती की फैल नहीं सकता स्टेज 2 जो था 14 तारिक तो यहां पे 14 तारिक को शायद 5000 केसिस थे और स्टेज 3 में आज यह पहुँच चुके है 19 तारिक केवल 4 दिन में यहां के केसिस जो है 15,000 के आसपस बढ़ चुके है तो प्लीज प्लीज यह गलती आफ मत किजिये हमारे देश में घर पे रही है घर से बाहर मत निकलिये क्योंकि यार हमारे देश में अगर यह फैल गया ना तो बहुत बहुत जादा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि यह देश जो है यह बहुत अडवांस्ट है तो रोकना मुश्किल हो जाएगा और यार यह लोग जो है ना यह इतने सोशल है नहीं यह जादा मिलते गुलते है नहीं फिर भी इनक्या इतने तेजी से फैल रहा है उसके कंपरिटिव में अगर हमारा देश देखा जाए हम लोग इतने जादा मिलते हैं और बहुत सारे तेओहार या बहुत सारे सोशल गादरिंग हम लोग करते हैं तो अगर ऐसी स्पीड से हम लोग मिलते रहे ना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा हमारे देश में और अगर आप ये भी सोच रहे हूँ कि यार मैं तो यंग हूँ और मुझे अगर मेरे में आ भी गया तो मेरी इमिनिटी अच्छी है और फिर होगा नहीं लेकिन अगर आपके बॉड़ी में है आपको कुछ हो भी नहीं रहा है 6-7 दिन तक आप उसको लेके चल रहे हो लेकिन आप जब घर जाओगे तो आपके घर में जो बुजूर्ग है बच्चे है उनको अगर अफेक्ट हो गया तो यार कुछ भी हो सकता है तो बाहर मत निकलिए बहुत मतलब इससे अच्छा देजबक्ती दिखाने का आपको इससे आसान मौका मिल ही नहीं सकता है और कोई आपको कई हत्यार लेके बॉर्डर पे जाने नहीं बोल रहा है अपनी घर में बैठना है बस घर में बैठ है रहना है तो यही है कि अपने घर में बैठ है रही है बहुत सारी चीज़ है यार टीवी देखो, मोबाइल बहुत कुछ है और गवर्मेंट अपनी तरफ से जो कर रही है लेकिन जब तक आप लोग घर में नहीं बैठोके यह रुकेगा नी और अगर फिर कर्फ्यू वाली सिच्वेशन आनी आ गई जैसे इटली में है तो कर्फ्यू का मतलब आप जानते हो क जो हमारे सैनिक जो बॉडर पे है जो अल्रेडी है उनको फिर वहां से उठा के फिर उनको हर जगा शेहर में डिपलॉई करो और फिर अपनी बॉडर खाली करो उसके अपने अलग डिसद्वांटेज़स है तो यार हमारे जो है सोल्जर जिसकी इतने लोग जादा रिस्पे और सुरक्षित रही है और जो गलती हमने जो गलती इटली, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी, इन देशों ने की वो प्लीज हमारे भारत में मत कीजिए अपना खयाल रखिए जाहिन